Hello friends, welcome back to माँ का प्यार swadanusar। रंगों का त्यौहार है तो चलिए हम भी कुछ रंग बिरंगी बनाते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक बाउल में आधा कप मैदा लेंगे और उसमें 2 बड़े चम्मच तेल का डालेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसकी शक्ल कुछ ब्रेड क्रम्स टाइप सी हो जाएगी और इसकी पहचान है कि ये आपस में जुड़कर एक शेप का जो है तो आकार लेने लगेंगे इस तरह से। देखिए तो ये हमारा बिल्कुल सही मोहन तैयार हुआ है। और उसके बाद हम इसे कलरफुल करेंगे। यहाँ पर मैंने केसर का पानी इस्तेमाल किया है। थोड़े से केसर को मैंने गर्म पानी में भिगोकर आधे घंटे के लिए रख दिया था और उसके बाद हम इसी पानी से इसका डो तैयार कर लेंगे और ये हमारा एक डो बनकर तैयार है। दूसरे डो में भी हम इसी तरह आधा कप मैदा लेंगे, 2 चम्मच तेल डालेंगे, उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे मैंने चुकंदर के पानी से गूँथा है। बिल्कुल कड़क आटा हमें इसका लगाना है। ढककर रख देंगे और इस तरह से मैंने 3 तरह का डो तैयार कर लिए हैं। एक केसर के पानी का, एक चुकंदर के पानी का और एक प्लेन पानी से मैंने बिल्कुल कड़क आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे गीले कपड़े से ढककर रखेंगे 15 मिनट के लिए। 15 मिनट से आधा घंटा के लिए हम इसे रेस्ट देंगे। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तब तक हम चलिए स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म करेंगे और उसमें हम 1 चम्मच घी डालेंगे। जब घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें सूजी डालेंगे। आप चाहें तो मोटा वाला या महीन कोई भी तरह का सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद हम बिल्कुल लो फ्लेम करके और सूजी को लगातार चलाते हुए इसे हम पिंक कलर करेंगे, या फिर जब तक के सूजी में से उसकी खुशबू ना आने लगे तब तक के हम सूजी को चलाते हुए इसे रोस्ट कर लेंगे। और उसके बाद हम इसमें अपने बाकी की चीज़ों को ऐड करेंगे। तो चलिए सूजी को हम भून लेते हैं। यहाँ पर हमारी सूजी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम सूजी को ट्रांसफ़र कर लिए। उसके बाद ये है सूखा नारियल, इसे हम क्रश कर लिए हैं। मोटे साइड से करें, ज़्यादा बारीक ना करें। मोटा थोड़ा सा होता है तो वो अच्छा लगता है खाने में, तो हमने इसे थोड़ा मोटा ही क्रश किया है। और उसके बाद हम इसे भी बिल्कुल ड्राई रोस्ट करना है। हम इसमें तेल या घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि इसका में ख़ुद तेल होता है, तो उसी में हम इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हम नट्स डाल रहे हैं। यहाँ पे मैंने काजू, बादाम और पिस्ता का इस्तेमाल किया है। आप अपनी पसंद से कोई भी नट्स ले सकते हैं, कम या ज़्यादा आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। बस 2 मिनट लगेगा, ज़्यादा नहीं। हम इसे थोड़ा सा भून लेते हैं और उसके बाद हम सभी चीज़ों को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और ठंडा करेंगे। यहाँ पे हम चाशनी की तैयारी करते हैं। इसके लिए हम एक पैन में 1 कप चीनी लेंगे और उसमें 3/4 हम पानी का ऐड करेंगे और उसके बाद 2 इलायची को कूट कर हम इसमें 2 इलायची को शामिल कर देंगे और थोड़ा सा हम इसमें केसर भी डालेंगे। तो पहले हम इलायची कूट लेते हैं और उसके बाद इलायची डालने के बाद हम अब इसमें केसर को है ऐड कर देते हैं और उसके बाद हम इसका गैस ऑन करेंगे। पहले हाई फ्लेम पर हम चीनी घुलने तक इसे चलाते हुए बॉयल करेंगे और जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो फिर हम स्लो फ्लेम करके इसे 4 से 5 मिनट तक के बॉयल करेंगे। ये आप देख सकते हैं अभी हमारा चाशनी तैयार नहीं है। चाशनी की पहचान ये होगी कि ये इसमें हमें एक तार की चाशनी नहीं करनी, बस चाशनी इतना होना चाहिए कि ये थोड़ी सी चिपचिपी हो जाए, शहद के टाइप से। बस हमें इस तरह से करना है, हमें इसमें कोई भी तार नहीं चाहिए, नहीं तो फिर वो जमने लगेगा और वो कंसिस्टेंसी हमें नहीं चाहिए। बस हमें अपनी चाशनी को चिपचिपी करनी है इस तरह से। देखिए सटा आपको, आप जब बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमें चाशनी को किस तरह से करना है। टोटल टाइम इसमें 5 मिनट का लगता है। 5 मिनट मीडियम फ्लेम पर आप चाशनी को पकाएं, उबालें, चाशनी चिपचिपी हो जाएगी। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा केवड़ा डालेंगे और उसके बाद गैस बंद करके चाशनी को साइड रखेंगे। अब हम स्टफिंग की तरफ आते हैं। स्टफिंग बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। यहाँ पे हम किशमिश डाल रहे हैं। किशमिश को मैंने बीच से कट कर लिया है। और ये उसके बाद है मिल्क पाउडर। यहाँ पे मिल्क पाउडर भी मैंने हाफ कप लिया है। और उसके बाद ये थोड़ी सी चीनी है। चीनी यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच का इस्तेमाल किया था। और उसके बाद थोड़ी सी यहाँ पे हम पिंच ऑफ इलायची पाउडर डालेंगे और उसके बाद हम इसमें पिंच ऑफ जायफल का पाउडर डालेंगे। जायफल ज़रूर डालें, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये मीठे को बहुत अच्छे तरह से बैलेंस भी करता है, तो ज़रूर जायफल का पाउडर इसमें ऐड करें। अगर आपके पास जायफल का पाउडर नहीं है तो आप उसे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, पर ज़रूर डालें। ये आपके जो है तो मीठे को बहुत अच्छी तरह से बैलेंस करेगा। तो चलिए अब हम अपने डो की तरफ आते हैं और डो को देखते हैं। यहाँ आधा घंटा मैंने इसे रेस्ट दिया। डो बिल्कुल अच्छी तरह से मुलायम हो चुका है और हमें जिस तरह चाहिए ये बिल्कुल हो चुका है। अब हम इसे अपने सरफेस पर डालकर और अच्छी तरह से नीड करेंगे ताकि ये बिल्कुल स्मूथ सा डो बनकर तैयार हो जाएगा। कुछ इस तरह से करते हुए हम अपने डो को, सभी डो को जो है तो स्मूथ कर लेंगे। और उसके बाद हम इसके छोटे छोटे पेड़े कट करेंगे और उसके बाद हम इसको बेल लेंगे। तो सबसे पहले हमने इसको इसके जो है तो पेड़े कट कर लिए हैं और उसे स्मूथ करेंगे और उसके बाद हम इसको बेल लेंगे। बेलेंगे हम पूड़ी की तरह। ज़्यादा ना हमें इसे मोटा रखना है और ना ज़्यादा पतला करेंगे, बस आप जो है तो थोड़ा सा मोटा रखें, ज़्यादा पतला नहीं करें वरना इसके ऊपर बबल्स आ जाएंगे। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितनी है। आपका जो है तो अपने हथेली के ऊपर रखें, आपके स्किन नहीं नज़र आनी चाहिए, बस इतनी इसकी मोटाई होनी चाहिए। और उसके बाद हम इसमें स्टफिंग डालेंगे, किनारों पे पानी लगाएंगे और उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से सील कर देंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से सील करेंगे वरना जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो ये तेल में जाने के बाद खुल सकता है, तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है।
और पानी लगाकर ही आप इसे जो है तो पैक करें, बिल्कुल अच्छी तरह से पैक कर लेंगे। इसी तरह से हम तीनों आटे का जो है तो बनाकर और तैयार कर लेंगे। और उसके बाद हम जो इस पे हमारा टिपिकल डिज़ाइन है वो हम इसे देंगे। gujiya वाला जो डिज़ाइन होता है ना वो हम इसमें डालेंगे। देखने में ये थोड़ा आसान है लेकिन है ट्रिकी, तो बस उठाना है एक कोना और मोड़ते जाना है और इस तरह से आपका ये डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। अगर आप इसे नहीं कर सकते हैं तो आप इसे कांटे की हेल्प से दबा भी सकते हैं। और ये हम सारे डिज़ाइन जो है तो बनाकर सभी gujiya का डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेते हैं। और उसके बाद एक कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे। आप चाहें तो इसे तेल या घी में फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने तेल का इस्तेमाल किया है। तेल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस डालना है। 5 मिनट के बाद हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे तलेंगे। तेल जो है तो बिल्कुल लो फ्लेम पर हम गरम करेंगे और इसके बाद हम gujiya डाल देंगे और इसे हम दोनों तरफ से अलट पलट कर हम इसे फ्राई कर लेंगे। थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि gujiya जो है तो रोटी वो थोड़ी सी मोटी होती है, तो टाइम लगता है,
लेकिन पेशेंस के साथ हमें इसे तैयार करना है तलकर। और उसके बाद ये हमारा चाशनी रेडी है। हम चाशनी को बिल्कुल हल्का सा गुनगुना करेंगे, ठंडी चाशनी में हम नहीं डालेंगे। हल्का गुनगुना, जितना आपका उंगली जो है तो इसको बर्दाश्त कर सके उतना गुनगुना करेंगे। और उसके बाद हम इसमें सारी gujiya को ऐड कर देंगे। 5 मिनट का टाइम देंगे और उसके बाद हम प्लेट में gujiya निकालेंगे, उसे अपने मनपसंद नट्स के साथ और रोज़ पेटल के साथ गार्निश करके सर्व करेंगे। तो इस होली मनाइए, अपने मेहमानों को खिलाइए ये रंग बिरंगी gujiya, आपको ज़रूर पसंद आएगा। Thank you for watching.